वेद में छंद और स्वर की व्यवस्था प्राकृतिक व्यवस्था है। जैसे मैंने पहले भी कहा था, हमारी भाषा में हम जो कुछ बोलते हैं, जिन शब्दों का उच्चारण करते हैं, वो या तो अपभ्रंश हैं, मूल शब्दों को बिगाड़कर बने हुए शब्द हैं, या फिर हमने स्वयं बनाए हैं। हम आज जिस हिंदी भाषा को बोलते हैं उसमें अधिकतर शब्द ऐसे हैं जो संस्कृत के अपभ्रंश हैं, बिगड़ कर के बने हैं। जैसे हम वर्ष के लिए बरस शब्द का प्रयोग करते हैं, कितने बरस बीत गए। इसी तरह से हम मास के लिए या माह के लिए महीने शब्द का प्रयोग करते हैं। हम बहुत अधिकतर शब्द का प्रयोग बिगाड़ कर करते हैं, वो धीरे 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 बिगड़ गए हैं, अपभ्रंश हुए हैं। या फिर कुछ ऐसी भाषाएँ भी हैं या ऐसे शब्द भी हैं जो हमने नए तैयार किए हैं, जो हमने स्वयं सृजित किए हैं, एक मनुष्य के बनाए हुए शब्द हैं। लेकिन अगर प्रकृति से हमें सब कुछ मिला है, प्रकृति से हमें शरीर मिला है, प्रकृति से हमें वाणी मिली है, प्रकृति से हमें बोलने की शक्ति, प्रकृति से हमें जीभ, भोजन, सब कुछ मिला है, इंद्रियाँ मिली हैं, तो फिर शब्द भी प्रकृति से मिलने चाहिए। क्योंकि हम देखते ही हैं कि पशु और पक्षियों की भाषा वे बनाते नहीं हैं, अपने स्वयं किसी विद्यालय में किसी समिति में बैठ करके तय नहीं करते कि जब हमें डर लगेगा तो ऐसी ध्वनि निकालेंगे और हम प्रसन्न होंगे तो ऐसी ध्वनि निकालेंगे, सतर्क हो जाइएगा। या जब हम प्रेम में होंगे, अपने बच्चे को एक माँ चिड़िया वात्सल्य में भोजन करा रही होती है तो कैसी किस ध्वनि में बुलाएगी कि बच्चे समझ जाएँ भोजन के लिए माँ आई है। ये सब कुछ बैठकर तय नहीं किया गया, ये प्राकृतिक रूप से उन्हें मिला है। क्या मनुष्यों को भी प्राकृतिक रूप से कोई भाषा मिली है? तो इसका उत्तर है हाँ, उन्हें प्राकृतिक भाषा भी मिली है जिसे वेद की भाषा कहते हैं। और वेद की इस प्राकृतिक भाषा में कुछ प्राकृतिक स्वर भी हैं। वे स्वर क्या हैं? तो उसके लिए सबसे पहले मैं आपके समक्ष एक छोटा सा एक सूची है, उस सूची को मैं आपके सामने रखूँगा। आप उसका स्क्रीनशॉट आदि जो भी आप ले सकते हैं ले लीजिएगा। उसके बाद हम अपनी अगली चर्चा प्रारंभ करेंगे ताकि आपके पास एक डेटा रहे।
आपके सामने एक सूची है जो मैंने छंद और स्वर से संबंधित ही तैयार की है। आप इस सूची के लिए बस एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और हम उसके बाद अपनी आगे की चर्चा प्रारंभ करेंगे। अगर आपको ये सूची दिखाई दे रही है तो इसका चित्र खींच लीजिए ताकि आपके पास ये सुरक्षित हो जाए और हम आगे की चर्चा बड़ी आराम से बिना किसी बाधा के कर पाएं। आपके सामने पूरी डिटेल होनी चाहिए। ये वैदिक छंद और वैदिक स्वरों का मूल मूल परिचय है। मैं समझता हूं आप लोगों ने चित्र ले लिया होगा। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार पर। है क्या वेद में, जैसे मैंने कहा था आपसे पहले, सात स्वर होते हैं। वे सात स्वर कौन से होते हैं? आप आज के वर्तमान स्वरों में उसको सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा। सा दो बार आता है इसलिए बाद वाले सा को छोड़ दीजिएगा। आप इन आधारों पर वेद के स्वरों को समझ सकते हैं। जैसे पहला वाला सा षड्जः स्वर, रे,
कैबिन में क्या है?
गा, मा, पा, धा, नी, ये सारे के सारे वेद के स्वरों की पहचान, एक तरह से स्वरों के नाम हैं। जैसे आप देखिएगा पांचवें कॉलम में, जो आपने भी चित्र लिया है उसके पांचवें कॉलम में अभी जो वर्तमान स्वर चलते हैं हमारे, जिसको हम जो है हारमोनियम पर जब स्वर सीखते हैं या संगीत सीखते हैं तो हारमोनियम पर सबसे पहले इन्हीं स्वरों को सिखाया जाता है, सप्तक भी इन्हें कहा जाता है। तो पहला सा षड्ज स्वर, रे ऋषभ स्वर, गा गांधार स्वर, मा मध्यम स्वर, पा पंचम स्वर, धा धैवत स्वर और नी निषाद स्वर। इस प्रकार से ये सात स्वर पूरे हो जाते हैं। एक और महत्वपूर्ण बात, हर स्वर का एक निर्धारित छंद है और हर छंद का एक निर्धारित स्वर है।
फोटो को
यदि आप कभी वेद की संहिताएं पढ़ते हो या फिर ऋषि दयानंद सरस्वती कृत भाष्य भी पढ़ते हो तो संहिता अगर आपके पास हो तो बड़ा सौभाग्य है, भाष्य हो और भी अधिक सौभाग्य है।
फोटो मेरा वाला
उसमें देखिएगा हर मंत्र के ऊपर उस मंत्र में कौन सा छंद है ये लिखा गया है और उस मंत्र का स्वर कौन सा है ये भी लिखा गया है।
फोटो फोटो है।
ये संहिता में भी मिलेगा आपको जो परोपकारिणी सभा से प्रकाशित हुई है, और भाष्य में भी मिलेगा। और उसमें एक विशेष बात देखने को मिलेगी कि हर छंद का एक निर्धारित स्वर होता है। ऐसा नहीं है कि गायत्री छंद है तो उसके साथ में कभी ऋषभ स्वर आ गया, कभी षड्ज स्वर आ गया, कभी मध्यम आ गया, कभी गांधार आ गया, ऐसा नहीं होगा। निर्धारित स्वर षड्ज ही रहेगा गायत्री के साथ में। गायत्री छंद यदि है तो स्वर षड्ज ही होगा। इससे हम एक बात और सीख सकते हैं। सबसे पहला स्वर षड्ज स्वर है, क्योंकि आप इसे सप्तक पर भी देख सकते हैं। सबसे पहले सा ही आता है, प्रारंभ सा से होता है। क्यों? क्योंकि वेद का सबसे पहला छंद है गायत्री छंद, और महत्वपूर्ण छंद भी गायत्री छंद है। कैसे पता चला? क्योंकि वेद का सबसे पहला मंत्र अग्निमीड़े पुरोहितम यज्ञस्य देव मृत्विजम होतारम रत्नधातमम, यह गायत्री छंद में है। गायत्री छंद विश्व का सबसे पहला छंद है। संसार में मनुष्य ने पहली बार जिस छंद का उच्चारण किया वह गायत्री छंद है, क्योंकि वेद का प्रथम मंत्र है, वेद में भी ऋग्वेद का प्रथम मंत्र है। और इसीलिए गायत्री छंद में जितने भी मंत्र लिखे हुए हैं उनमें से शन्नो देवीरभीष्टय आपो भवन्तु पीतये संयोरभिस्रवन्तु नः, इसी प्रकार विश्वानी देव सवितर दुरितानि परासुव यद्भद्रम तन्नासुव, गायत्री छंद। और सर्वप्रसिद्ध मंत्र जिसे गायत्री का नाम ही दे दिया गया, जिसे नाम ही गायत्री मंत्र दे दिया गया, ऐसा तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, ऐसा वह गायत्री मंत्र भी गायत्री छंद में ही है। इतना महत्वपूर्ण है ये गायत्री छंद, क्योंकि ये विश्व का प्रथम छंद है और इसका प्रथम स्वर है षड्ज स्वर, जो सप्तकों में भी सबसे पहले स्थान पर आता है, सा। क्यों इतना महत्वपूर्ण है ये गायत्री छंद? क्योंकि गायत्री छंद में जो भी आपको मंत्र लिखा मिलेगा उसका विषय होगा स्तुति, निर्धारित है। गायत्री छंद में जो मंत्र लिखा मिलेगा उसका विषय होगा स्तुति। स्तुति अर्थात परमेश्वर को जानना, किसी भी वस्तु को जानना, वो गायत्री छंद में होगा। हर छंद एक अलग भावना में प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के तौर पर आप जब कहीं दोहे देखेंगे तो अधिकतर दोहे नीति वचनों के लिए लिखे गए हैं। दोहा एक छंद है प्राचीन हिंदी का। दोहा छंद में जो कुछ आपको लिखा मिलेगा वो अधिकतर नीति से संबंधित होगा। ऐसे ही एक छंद होता चौपाई छंद। चौपाई छंद में आपको अधिकतर जो लिखा मिलेगा वो इतिहास के बारे में होगा। संस्कृत के छंदों में आ जाइए। संस्कृत के छंदों में आप देखेंगे अनुष्टुप छंद में जो विवरण लिखा होगा वह विवरण हमें कुछ ना कुछ जानकारी दे रहा होगा। पूरी रामायण, पूरी महाभारत अनुष्टुप छंद में है। कुछ ऐसे छंद भी होते हैं जो वीरता का के द्योतक होते हैं, जैसे शार्दूल विक्रीडित छंद। शार्दूल विक्रीडित छंद अधिकतर उत्साह भरने के लिए काम आता है। यदि किसी को प्रोत्साहित करने के लिए कुछ बात कही जा रही है छंद में, तो उसमें प्रायः करके शार्दूल विक्रीडित छंद का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि शार्दूल का अर्थ ही होता है शेर। शेर जब खेलता है, शेर जब दौड़ता है, तब वह शार्दूल विक्रीडित कहा जाता है। तो इस प्रकार हर छंद की अपनी एक विशेषता होती है। वेद में भी हर छंद की विशेषता है। गायत्री छंद की विशेषता है कि वो स्तुति परक बातें कहता है। अगले छंद हैं उष्णिक छंद। उष्णिक छंद का एक निश्चित स्वर है, ऋषभ स्वर। और हाँ, एक बात और यहाँ पर मैं आपको बताता चलूं, हर छंद का एक निर्धारित उदात्त अनुदात्त स्वरित, ये भी निर्धारित स्वर है। एक स्वर तो सारे गामा पाधानी है, एक स्वर है उदात्त अनुदात्त और स्वरित, यानी हम किस स्वर में किस छंद का उच्चारण करेंगे। जब हम गायत्री छंद का उच्चारण कर रहे हैं तो हम स्वरित स्वर में उच्चारण करेंगे। जब हम उष्णिक छंद का उच्चारण कर रहे हैं, उष्णिक छंद को गा रहे हैं, तब हम अनुदात्त स्वर में गाएँगे। इसके बाद तीसरा छंद आता है अनुष्टुप छंद। अनुष्टुप छंद में जो प्रायः करके विषय रहेगा, जैसे बताया कि गायत्री का प्रयोजन है हमें स्तुति परक बातें बताना, जानकारी देना। अनुष्टुप का अर्थ है अनु माने पीछे, बाद में, मूल जानकारी के बाद में जानकारी देना। यानी अनुष्टुप छंद का प्रयोग अधिकतर वहाँ होता है जहाँ अगर कोई बात पहले कह दी गई है उसको दोबारा से बताना। जैसे पूरा का पूरा इतिहास आपको अनुष्टुप छंद में मिलेगा, पूरा महाभारत रामायण अनुष्टुप छंद में ही है। अनु माने बाद में बताना, किसी बात को इतिहास के रूप में बताना। तो जब भी पहले कही गई बात को किसी नए स्वरूप में बताया जाएगा तो अनुष्टुप छंद होगा, उसका स्वर गांधार होगा। उदात्त अनुदात्त में से किस स्वर में गाया जाएगा तो उदात्त स्वर में गाया जाएगा। इसके बाद आता है बृहति छंद, चौथा छंद। बृहति छंद का स्वर होता है मध्यम, गाया जाएगा स्वरित उच्चारण के साथ में।
फिर आता है पंक्ति छंद। पंक्ति छंद पांचवा छंद है, जिसका स्वर है पंचम स्वर, गाया जाएगा स्वरित में। फिर आता है त्रिष्टुप छंद, जिसका स्वर है धैवत, गाया जाएगा अनुदात्त स्वर में। फिर आता है अंतिम जगती छंद, निषाद इसका सप्तक वाला स्वर है और गाया जाता है उदात्त स्वर में। ये सात छंद सात स्वरों के साथ जुड़े हुए हैं। हर छंद का एक निश्चित स्वर है, स्वर नहीं बदलेगा, आप संहिताओं में देख लीजिएगा। इसके साथ में इनकी एक निश्चित मात्रा भी होती है। जैसे गायत्री छंद की 24 मात्रा होती है, उष्णिक छंद में 28 मात्रा होती है, अनुष्टुप छंद में 32 मात्राएँ होती हैं, बृहति में 36, पंक्ति में 40, त्रिष्टुप में 44 और जगती में 48। और इनमें एक आप विशेष क्रम भी देखेंगे, अगर आप उसे देख पा रहे हैं तो। इन सब छंदों में एक विशेष क्रम यह है कि सबसे पहला जो छंद है उसमें जितनी मात्राएँ हैं, अगले छंद में उससे चार मात्रा अधिक है। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले छंद में जितनी मात्राएँ हैं उसके बाद वाले छंद में ठीक चार मात्राएँ अधिक होंगी। जैसे गायत्री में 24 मात्राएँ हैं तो उष्णिक छंद में चार और बढ़ा दीजिए, 28 मात्राएँ होंगी। अगला छंद है, ये क्रम है छंदों का, और ये छंदों का क्रम किस माध्यम से रखा गया है देखिए, जो मैंने भी बताया था ना, सारे गामा पाधानी, ये उस स्वरों के क्रम पर है। सा रे गा मा पा धा नी, जो हमारे स्वर है ना, षड्ज ऋषभ गांधार मध्यम पंचम धैवत निषाद, उनके आधार पर आप छंदों को देखिएगा तो गायत्री, उष्णिक, अनुष्टुप, बृहति, पंक्ति, त्रिष्टुप, जगती। और इसमें क्रम इतना विशेष है कि अगला वाला चार मात्रा अधिक का ही होगा। गायत्री 24 मात्रा, चार जोड़ दीजिए, उष्णिक 28 मात्रा और चार जोड़ दीजिए, अनुष्टुप 32 मात्रा और चार जोड़ दीजिए, बृहति 36 मात्रा और चार जोड़ दीजिए, पंक्ति छंद 40 मात्रा और चार जोड़ दीजिए, त्रिष्टुप छंद 44 मात्रा और चार जोड़ दीजिए, जगती छंद 48 मात्रा। चलिए इसमें एक और सुंदर सा आपको जो तालमेल है वो भी बता देते हैं। हम लोगों ने ब्रह्मचारियों के नाम सुने हैं, आयुर्वेद में या ऋषि दयानंद सरस्वती जी ने भी सत्यार्थ प्रकाश के तीसरे समुल्लास में अलग-अलग ब्रह्मचारियों के नाम लिखे हैं, उनको नाम दिए जाते हैं। जैसे किसी ब्रह्मचारी को रुद्र ब्रह्मचारी कहा जाता है, किसी ब्रह्मचारी को आदित्य ब्रह्मचारी कहा जाता है। तो ये ब्रह्मचारियों के भी अलग-अलग नाम हैं। ब्रह्मचर्य की आयु के साथ इन नामों को आप अगर देखेंगे तो आपको एक विशेष क्रम दिखाई देगा। और वो विशेष क्रम क्या है? बहुत सुंदर क्रम है। जैसे उदाहरण के तौर पर जो चार या संभवतः चार या तीन प्रकार का ब्रह्मचर्य होता है। मैं एक बार उसको और स्पष्ट कर लेता हूँ कि ब्रह्मचर्य कितने प्रकार का होता है। यद्यपि सबसे उच्च स्तर का ब्रह्मचर्य आदित्य ब्रह्मचर्य होता है, लेकिन फिर भी एक बार उसको स्पष्ट कर लेते हैं। अगर आपके पास सत्यार्थ प्रकाश है तो सत्यार्थ प्रकाश में देख लीजिएगा, और यदि सत्यार्थ प्रकाश आपके पास नहीं है तो मैं एक बार पीडीएफ में उसको देख करके आपको स्पष्ट कर देता हूँ कि कितने तरह का ब्रह्मचर्य ऋषि दयानंद सरस्वती जी मानते हैं। हमारे पास अधिकाधिक विवरण रहेगा तो ये छंद और स्वरों की व्यवस्था और इसका व्यावहारिक जीवन में क्या तालमेल है, ये हमें अच्छे से समझ में आएगा। क्योंकि जो हमारा जीवन है, आप उस पूरे जीवन को इन छंदों के क्रम से जुड़ा हुआ पाएँगे। आप इसकी पहली मात्रा यदि देखेंगे तो 24 वर्ष, याद कीजिएगा सत्यार्थ प्रकाश का चौथा समुल्लास जिसमें विवाह की चर्चा है, और ऋषि ने विवाह के लिए सबसे प्रथम आयु क्या मानी है? सबसे प्रथम आयु तो वो कहते हैं कि न्यून से न्यून, कम से कम, इससे कम नहीं जाना चाहिए, कम से कम 24 वर्ष की आयु में विवाह होना चाहिए। 24 वर्ष से पहले किसी का भी विवाह नहीं हो, होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि 24 वर्ष से पहले कोई भी व्यक्ति, उसका ब्रह्मचर्य परिपक्व नहीं होता है। ये पुरुषों से संबंधित है, स्त्रियों से संबंधित नहीं है। क्योंकि स्त्रियों के शरीर की रचना, स्त्रियों के शरीर की परिपक्वता एक अलग रूप में होती है, वो पुरुषों के शरीर से बहुत अलग है। इसलिए विवाह के लिए सबसे प्रथम जो आयु गिनाई गई है वह है 24 वर्ष। फिर वहाँ पर कहा गया है कि दूसरी जो आयु है, उसके बाद दूसरी आयु जिसमें विवाह करें तो वह है 24 में और 8 जोड़ दीजिए, तो आएगा बत्तीस वर्ष। फिर उसमें और आठ जोड़िए, फिर तीसरी आयु चालीस वर्ष, फिर और आठ जोड़िए, चौथी आयु अड़तालीस वर्ष। इस प्रकार से आठ आठ जोड़ करके आयु को निर्धारित किया गया है। गायत्री छंद, बृहति छंद और जगती छंद, ये हमारे तीन अलग अलग ब्रह्मचर्य की आयु के साथ जुड़ा हुआ है। और इसी का संबंध ऋषि दयानंद विवाह के साथ भी जोड़ते हैं कि 24, 32, 40 और 48 ये विवाह की कुछ आयु हैं जिनमें विवाह करना उत्तम माना जाता है। ये है छंदों की व्यवस्था हमारे जीवन के साथ। मैं पहले भी संभवतः ये चर्चा आपके सामने रखी हो और उपनिषद में आई भी है। जो कुछ हमें वेद के साथ मिला है वह यूँ ही नहीं मिल गया, बड़ा सोच समझ के दिया गया है। वेद के साथ जो गणनाएँ जुड़ी हुई हैं वो हमारे जीवन भर हमारे साथ चलती हैं। जैसे अभी आगे आएगा अ उ म, ये तीन जो मात्राएँ होती हैं इनका कुछ विवरण तो हमने पढ़ लिया, कुछ आगे भी आएगा अभी। ये जो अ उ म है, ये अ उ म यूँ ही नहीं है, ये हमारे जीवन के साथ जुड़ी हुई है, हमारे जीवन के ज्ञान, कर्म और उपासना के साथ जुड़ी हुई है। इसे जरा वेद के साथ जोड़ करके देखिए। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ऋग्वेद का विषय है ज्ञान, हमारे ब्रह्मचर्य के साथ जुड़ा हुआ है, क्योंकि ज्ञान मतलब हमें जानना है। ऋग्वेद का काम ही है हमें अधिकाधिक जानकारी देना, और ब्रह्मचर्य का भी काम है हमें अधिकाधिक जानकारी देना। हमारा पहला ब्रह्मचर्य का काम या दायित्व यही होता है कि हम बहुत कुछ सीखें, लगातार सीखते रहें। वो ऋग्वेद से जुड़ा हुआ है। दूसरा वेद है यजुर्वेद, विषय है कर्म। हमारे जीवन का भी दूसरा पड़ाव है कर्म का पड़ाव, यानी गृहस्थ का पड़ाव, जहाँ हम ब्रह्मचर्य में जो कुछ सीखा है उसके आधार पर कर्म करते हैं। और यजुर्वेद, मैंने अभी संभवतः आपने अमेरिका की कक्षा में भाग लिया हो, मैंने लिंक भी दिया था, जूम पर चली थी वो, और उसमें वहाँ बताया भी था, ये संकेत भी किया था कि जिस तरह से विवाह संस्कार में सप्तपदी की प्रक्रिया में दो मुख्य बातें गृहस्थियों को कही जाती हैं। सप्तपदी में पति पत्नी आगे बढ़ते हुए पति पत्नी से कहता है, ईशे एकपदी भव सा माम अनुव्रता भव विष्णुस्त्वानयतु पुत्रान विंदावहे बहुस्ते संतु जरदष्टयः। वो अपनी पत्नी से कहता है, ईशे एकपदी भव, अन्न के लिए पहला कदम बढ़ाओ, गृहस्थ में अन्न की कभी कमी ना आए ये संकल्प लो, हम दोनों संकल्प लेंगे। और वो दूसरा कदम बढ़ाने के लिए आगे कहता है, ऊर्जे द्विपदी भव, ऊर्जा के लिए दूसरा कदम बढ़ाओ, ऊर्जा के लिए द्विपदी बनो, यानी हमारे घर में कभी ऊर्जा की कमी ना हो, इसके लिए हम दोनों प्रयास करेंगे आज के बाद। अब सोचिए, ये अन्न और ऊर्जा क्योंकि गृहस्थ का विषय है और गृहस्थ से यजुर्वेद जुड़ा हुआ है, कर्म से। और यजुर्वेद का पहला मंत्र क्या है? ईशे त्वोर्जे त्वा वायवस्थ देवो वत्सविता प्रार्पयतु श्रेष्ठतमाय कर्मणे। वहां पर भी यजुर्वेद का पहला मंत्र यही सिखाता है कि हम परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं कि हे परमेश्वर, हम आपकी शरण में हैं, हम आपसे प्रार्थना करते हैं, किसके लिए? ईशेत्वा ऊर्जेत्वा, अन्न के लिए और ऊर्जा के लिए। वहां पर भी अन्न और ऊर्जा यही दो शब्द हैं। ईशेत्वा अन्न के लिए हम तुम्हें पुकारते हैं या तुम्हारी प्रार्थना करते हैं, और ऊर्जेत्वा ऊर्जा के लिए कि हमारे जीवन में अन्न और ऊर्जा की कमी ना हो। यजुर्वेद हमारे गृहस्थ जीवन से जुड़ा हुआ है और उसी की प्रेरणा देता है। तीसरा वेद है सामवेद, विषय है उपासना। हमारे जीवन का तीसरा पड़ाव है वानप्रस्थ, उसका विषय भी है उपासना। अब घर के गृहस्थ के दायित्वों से अलग होकर के उन्हें पूरा करके अब हम उपासना के लिए वन में जाते हैं, आचार्यों से सीखते हैं। ये सामवेद से जुड़ा हुआ है। और अथर्ववेद जिसको विज्ञान कांड कहा जाता है, सरल भाषा में कहूं तो प्रयोग का वेद है, जिसमें हर चीज को प्रायोगिक रूप से देखा जाता है। ऐसे ही हमारे जीवन का चौथा पड़ाव जिसको हम संन्यास कहते हैं, वो पूरे जीवन का प्रयोग है। हम हर चीज को प्रैक्टिकल करते हैं, दुनिया को सिखाते हैं, लोगों को सिखाते हैं। यानी कि जो कुछ जिसको हम कहते हैं ना, आगम काल, स्वाध्याय काल, प्रवचन काल और व्यवहार काल। आगम काल ब्रह्मचर्य, तो अंतिम जो पड़ाव होगा वो होगा व्यवहार काल। जो सीखा है उसको व्यवहार में ले आना, प्रैक्टिकल हो जाना। जो बातें वेद में पढ़ी हैं, जो गृहस्थ के अनुभव किए हैं और जो ब्रह्म वानप्रस्थ में आकर के फिर आचार्यों से सीखा है, उस सबको अपने जीवन पर अप्लाई कर देना, यह है संन्यास। जीना उसको जो सीखा है। तो इस तरह से जैसे हमारे वेद हमारे जीवन के साथ जुड़े हुए हैं, ऐसे ही वेद के छंद और स्वर ये भी हमारे जीवन के साथ जुड़े हैं हुए हैं। इनकी गणना भी हमारे जीवन की गणना के साथ साथ चलती है। इस तरह से वेद के छंद और स्वर, मैं कुछ और प्रमाण और आपके साथ में रख देता हूं। पाणिनीय शिक्षा में ऐसा कहा गया है, एक श्लोक आता है, छंदः पादौ तु वेदस्य हस्तः कल्पोथ पठ्यते ज्योतिषामयनं चक्षुः निरुक्तं श्रोत्रमुच्यते शिक्षा प्राणं तु वेदस्य मुखं व्याकरणं स्मृतं तस्मात् सांगमधीत्येव ब्रह्मलोके महीयते। वहां पर वेद के हर एक अंग को शरीर के एक अंग के साथ जोड़ा गया है। जैसे छंदः पादौ तु वेदस्य, छंद वेद के पैर हैं। जैसे हमारे पैर हमारे दूरी को नापते हैं, दूरी को तय करते हैं, ऐसे ही छंद वेद को नापते हैं। वेद की माप है छंद।
दूसरा, जिस तरह से हस्तः कल्पोथ पठ्यते, जैसे हमारे हाथ हैं, जो हमारे हाथ व्यवस्था बनाते हैं, सामान को उठाकर यहाँ से यहाँ रखते हैं, ऐसे ही कल्प वेद के हाथ समझ लीजिए कि समाज की व्यवस्था बनाना। कल्प ग्रंथ जो है वो चार प्रकार के होते हैं। एक तो शुल्ब सूत्र होते हैं, गृह्य सूत्र होते हैं, धर्म सूत्र होते हैं, श्रौत सूत्र होते हैं। इनमें से जो गृह्य सूत्र हैं और धर्म सूत्र हैं, गृह्य सूत्रों का उद्देश्य होता है संस्कारों के बारे में बताना और धर्म सूत्रों का उद्देश्य होता है वर्णाश्रम व्यवस्था को बताना। तो ये जो कल्प ग्रंथ है हमारे, ये मानो वेद के हाथ हैं कि वेद इनके माध्यम से पूरे संसार में कैसी व्यवस्था होनी चाहिए, वर्णाश्रम व्यवस्था क्या हो, इसकी शिक्षा देता है। हर अंग वेद का एक विशेष कार्य करता है। इसलिए ये जितने छंद और स्वर हैं, इनके अपने अलग अलग देवता भी हैं। जैसे वेद के मंत्रों के देवता होते हैं ना, और ऋषि दयानंद कहते हैं कि देवता का मतलब होता है वेद के उस मंत्र का विषय। जैसे गायत्री मंत्र का देवता सविता देवता है, यानी वो सविता के बारे में बता रहा है, सवित्री देवता के बारे में बता रहा है। सवित्री देवता मतलब परमेश्वर, और सविता को सविता भी इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो सार देता है, इसलिए वो सविता है, क्योंकि वो जन्म देता है। मतलब जैसे एक नए बालक का जन्म होता है तो वो माता पिता के शरीर का सार होता है, इसी तरह से जो भी हमें नया जन्म देता है उसे हम सविता कहते हैं। परमेश्वर भी सवि, सविता है और सूर्य भी सविता है। देवता है सविता गायत्री मंत्र का, यानी गायत्री मंत्र हमें उसके बारे में बताएगा जिसके कारण हमारा जन्म हुआ है। ऐसे हर छंद के अपने देवता होते हैं। जैसे गायत्री छंद का देवता होता है अग्नि, उष्णिक छंद का देवता होता है सविता, अनुष्टुप छंद का देवता सोम, बृहति छंद का देवता बृहस्पति, पंक्तिश छंद का देवता मित्रावरुण, त्रिष्टुप छंद का देवता इंद्र और जगती छंद का देवता विश्वे देवा। फिर आगे जाकर के इन सब के रंग भी निर्धारित किए गए हैं। यानी जैसे श्वेत रंग सात्विकता का प्रतीक होता है, इसके लिए उपनिषद में जाइए ना, उपनिषद में तीन वर्णों की चर्चा है, श्वेत, लाल और काला। अजाम एकाम लोहित शुक्ल कृष्णाम बह्वी प्रजा सृजमाना स्वरूपा। ये श्लोक तो आपको याद ही होगा, हमने पढ़ा है अभी पीछे उपनिषदों में पढ़ करके आए हैं।
तो वहाँ पर तीन रंग बताए गए, अजाम एकाम लोहित शुक्ल कृष्णाम। एक प्रकृति है जो कि लोहित शुक्ल और कृष्ण वर्ण वाली है। यानी सत्वगुण का रंग बताया सफेद, रजोगुण का रंग बताया लोहित यानी कि लाल, और रजोगुण तमोगुण का रंग बताया काला। तो ऐसा नहीं है कि ये इनके वास्तव में सत्वगुण रजोगुण तमोगुण के ये रंग होते हैं, नहीं, प्रभाव होता है। सत्वगुण प्रभाव डालता है सफेद रंग की तरह, जैसे सफेद रंग जो है शिक्षा का प्रतीक है, शांति का प्रतीक है। ऐसे ही यहाँ पर जो जानकारी हमें गायत्री छंद से मिलती है, गायत्री छंद का विषय क्या है? स्तुति। स्तुति मतलब जानकारी, स्तुति प्रार्थना उपासना, यानी ज्ञान कर्म उपासना। स्तुति माने ज्ञान, प्रार्थना माने कर्म, और उपासना तो उपासना है ही। तो गायत्री छंद जो कि स्तुति के बारे में बताता है, और स्तुति माने ज्ञान, और ज्ञान सत्वगुण से जुड़ा हुआ है, उसका रंग क्या है? सफेद। ऐसे ही लाल लोहित रंग, लोहित रंग कौन से छंद का है इसमें? तो आपके पास सूची होगी, देखिएगा, त्रिष्टुप छंद का है। त्रिष्टुप छंद जब भी बताएगा तो हमें क्रिया करने के बारे में बताएगा। यजुर्वेद में त्रिष्टुप छंद बहुत है, बहुत है त्रिष्टुप छंद, क्योंकि जब भी कुछ अप्लाई करना होगा तब त्रिष्टुप छंद में बात कही जाएगी। और त्रिष्टुप छंद का विषय क्या हुआ? त्रिष्टुप छंद का विषय हुआ कर्म। कर्म जुड़ा हुआ है रजोगुण के साथ। रजोगुण का रंग बताया गया प्रकृति में लाल, और यहाँ पर भी त्रिष्टुप छंद का रंग है लाल। आपके सामने लिखा होगा, उसके वर्ण भी लिखे हुए हैं सब। ऐसे ही एक छंद आता है बृहति छंद। बृहति छंद जब भी कहेगा तो वो मध्यम छंद में बात कहेगा, मध्यम छंद में बात कहेगा और उसका विषय होगा सदैव। जब भी बृहति छंद आएगा तब वो बात करेगा उपासना की। मतलब उपासना अर्थात वो किसी चीज को आत्मसात कैसे किया जाए। जब भी बृहति छंद आएगा तो समझ लीजिए किसी वस्तु को आत्मसात करने की चर्चा हो रही है, कैसे अपनाएँ हम, और यही है उपासना। इस उपासना से जुड़ा हुआ शब्द है तमोगुण। आप सोचेंगे तमोगुण और उपासना में तो कोई दूर दूर तक का तालमेल नहीं है। इसे दरअसल उत्पत्ति, स्थिति और प्रलय से जोड़िए। उत्पत्ति का अर्थ होता है बनना, स्थिति का अर्थ होता है चलना, और प्रलय का अर्थ होता है समापन। तो उत्पत्ति, सत्वगुण, ज्ञान, कुछ बनना कुछ पाना, स्थिति कर्म, चलते रहना, और ये जुड़ा हुआ है रजोगुण से। और जिसको हम तमोगुण कहते हैं ना, वो प्रलय से जुड़ा हुआ शब्द है। और प्रलय का मतलब सब कुछ नष्ट होना नहीं होता। हमें लगता है तमोगुण का मतलब होता है प्रलय, नष्ट हो जाना, नहीं। प्रलय का अर्थ होता है आपती, कुछ पा लेना, जिसके लिए संसार बना था वो मिल जाना हमें। इसलिए तमोगुण का मतलब ये नहीं होता, भाई तमोगुण है तो प्रकृति का ही ना, बनाया तो हमारे लिए उस तमोगुण से भगवान ने ही संसार बनाया है। अगर वो चाहता कि तमोगुण बहुत बुरा है तो तमोगुण को एक और रख देता, संसार बनाने में उसका प्रयोग ही नहीं करता। पर हमारे शरीर में, हमारे मन में और पूरी प्रकृति में तमोगुण की मात्रा भी है। तो जब भी हम कुछ पाना चाहते हैं, ठहराव, तब तमोगुण काम आता है। और इसका विषय है उपासना। छंद है बृहति, रंग है काला कृष्ण। तो ये सारे के सारे छंद और स्वर, यद्यपि इन पर अभी बहुत खोज करना बाकी है, बहुत सारा अन्वेषण बाकी है, ये तो बहुत थोड़ा सा जो कुछ मैं पिछले दिनों ढूंढ पाया अलग-अलग स्थानों पर से इनके विवरण, वो मैंने आपके सामने रखे। इनमें और कोई जानकारी मिलेगी तो जोड़ते चले जाएंगे, लिस्ट मेरे पास बनी हुई है ही डिजिटली। तो जो कुछ नई जानकारी छंद और स्वरों से मिलती जाएगी, उनसे संबंधित हमारे जीवन में क्या उपयोग है, क्या प्रभाव पड़ता है इनका, तो वो सब हम आगे आने वाली कक्षाओं में धीरे-धीरे यथा समय विचार करते जाएंगे। अभी किस कक्षा को हम यहीं विराम दें।